नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि इफिमोल 650 टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है इफिमोल 650 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और इफिमोल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यहां भी डिसकस करेंगे कि इफिमोल टैबलेट को लेते समय क्या क्या सामधानिया रखनी चाहिए इफिमोल एक ब्रैंड नेम है, इफिमोल टाबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन पैरासितामोल 650 Mg होता है, इफिमोल टाबलेट का उप्योग दर्द और बुखार को कम करने के लिए किया जाता है, इफिमोल टैबलेट का उप्योग बुखार होने पर, शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी कंडीशन्स में इफिमोल टैबलेट का उप्योग किया जाता है। बहिलाओं में मासिक धर्म के दोरान भी दर्द से राहत पाने के लिए इफिमोल टैबलेट का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा सर्दी जुकाम के लक्षणों से राहत पाने के लिए भी इफिमोल टैबलेट का उप्योग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में इफिमोल टैबलेट की वज़ा से कोई side effects नहीं होते हैं. इफिमोल टैबलेट दर्द और बुखार की एक सुरक्षत दवा है और ज्यादातर व्यक्तियों में इफिमोल टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन ज्यादा डोज में इफिमोल टैबलेट को लेने की वज़े से लिवर डैमेज हो सकता है इसलिए आपको इफिमोल टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। एलर्जिक रियेक्शन किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है। यदि आपको इफिमोल टैबलेट को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले होठो या तवचा पर सूजन, तवचा पर खुजली, तवचा पर रैशिस या इफिमोल टैबलेट को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है। तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षन एलर्जिक रियेक्शन के हो सकते हैं, और एलर्जिक रियेक्शन होने पर तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट की आवशक्ता होती है. अब हम डिसकस करेंगे की इफिमोल टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है. इफिमोल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर बारह साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक् दे सकते हैं इफिमोल टैबलेट की डोज उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको इफिमोल टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे कि इफिमोल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए अगर किसी व्यक्ति को किड्नी या लिवर की कोई बीमार तीन दिन से अधिक इफिमोल टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना इफिमोल टैबलेट को लगातार तीन दिन से अधिक नहीं लेना चाहिए इफिमोल टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इफिमोल को लेना recommended नहीं होता है इफिमोल टैबलेट प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी इफिमोल टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कम समय के लिए और कम दोज में इफिमोल टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका इफिमोल टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं